दोस्तों, जो आप ये पीछे ac लगे हुए देख रहे हो, ये है lg का dual inverter ac और इसका एग्जैक्ट मॉडल आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। और आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं यहाँ पे जो ये timer का फीचर दिया गया है इस air condition में, उसी के बारे में ये किस ढंग से काम करता है। बहुत लोगों को कंफ्यूजन है कि भाई ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है या फिर कैसे इसको रिजॉल्व करें, तो सब कुछ मैं बताऊंगा आपको इसी वीडियो में। और साथ ही साथ यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाता है इसी remote में स्लीप का, वो भी बताऊंगा कि किस ढंग से काम करता है। तो वीडियो बहुत ही खास और बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को स्टार्ट टू एंड जरूर देखना। और तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट किया तो SUBSCRIBE का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टन्ना शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. Let's get started. तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले शुरुआत करते हैं timer के ऑप्शन से। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ac पूरी तरह से ऑफ है और ये है उसका remote control. और यहाँ पे जो timer के ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, यहाँ पे दो तरह के timer दिए गए हैं, एक ऑन का और एक ऑफ का। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि आप ऐसा timer सेट कीजिए कि जिससे सबसे पहले ac ऑन होना चाहिए। तो उसके लिए आपको एक बार प्रेस करना ये timer वाले बटन पे, और आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑन करके जो ब्लिंक हो रहा है। और अब यहाँ पे आपको टाइम सेट करना है। टाइम सेट करने के लिए आपको ये कीज यूज करनी है। तो यहाँ पे मैं 4:30 का सेट करता हूँ ऑन के, और यहाँ पे मैं एक बार प्रेस कर देता हूँ सेट एंड कैंसिल के बटन पे। फोकस नहीं हो रहा है। और जैसे ही देखो मैंने प्रेस किया सेट पे, तो आप ac पे देख सकते हो कि यहाँ पे आ गया है नोटिफिकेशन, ये लाइट का एलईडी लाइट जल गई है, मतलब timer हमारा सेट हो चुका है। 4:30 को अब ac ऑन होने वाला है। तो अभी इस समय समय हो रहे हैं 4:26 और 4 मिनट का वेट करते हैं और देखते हैं कि ac ऑन होता है या नहीं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो जितने बजे का मैंने timer लगाया था वहां पे ac ऑन हो चुका है, मतलब यहाँ पे जो timer है बहुत ही बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। और अब देख लेते हैं कि timer का जो ऑफ वाला फीचर है वो किस ढंग से काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे ac पूरी तरह से ऑफ है। इसको मैं एक बार ऑन कर लेता हूं और आपको दिखाता हूं कि अब यहाँ पे हम लोग सेट करेंगे timer ऑफ के लिए। हम लोग ने पहले देखा था Timer On के लिए, अब देखेंगे Timer Off के लिए। तो यहाँ पे हमको सिंपली प्रेस करना है timer के बटन पे, ऑन का आइकन ब्लिंक हो रहा है, यहाँ पे एक बार और दबाएंगे तो ऑफ आ जाएगा। और यहाँ पे 440 हो रहे हैं, मैं यहाँ पे 450 का timer सेट करता हूँ। ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको ये वाले बटन यूज करने हैं टाइम सेट करने के लिए, और एक बार प्रेस करना है टाइम सेट पे, यहाँ पे सेट एंड कैंसिल पे।
443 हो रहा है इस समय और मैंने 450 का timer सेट किया है। एंड लेट्स सी कि अब ये air condition ऑफ होता है या नहीं। यहाँ पे एक चीज़ ऑब्जर्व करने वाली होगी कि यहाँ पे कोई भी आइकन बनकर नहीं आता घड़ी जैसा, जैसा कि हमने Timer On में देखा था कि वहाँ पे जैसे आप timer सेट करोगे वहाँ पे आइकन बन के आ जाता है घड़ी का, लेकिन यहाँ पे ऑफ के टाइम पे ऐसा कुछ भी नहीं है। एंड नाउ लेट्स सी कि अब ये 440 को ऑफ होता है या नहीं। 449, बस एक मिनट रह गए हैं इस air condition को स्विच ऑफ होने के लिए। एंड लेट्स सी ये स्विच ऑफ होता है या नहीं। 450 हो गया है और remote में आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे ऑफ किस टाइम जैसा remote रहता है वैसा बन गया है, लेकिन ac अभी भी ऑन है। एक मिनट और वेट करते हैं और देखते हैं कि शायद ac ऑफ हो जाए। लेट्स सी, एक मिनट का और वेट करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 451 भी हो गया है, लेकिन ac अभी भी चल रहा है। दैट मीन्स जो Timer Off का जो फंक्शन है इस air condition में काम नहीं करता। ऑन वाला अच्छी तरह से काम करता है, लेकिन ऑफ वाला जो है वो अच्छी तरह से काम नहीं करता। ये प्रूव हुआ आज के इस लाइव सेशन में। तो दोस्तों हम सभी ने देखा कि इस air condition में जो Timer Off का जो फीचर है वो ढंग से काम नहीं करता। हालांकि Timer On वाला काम कर रहा है, लेकिन जो ऑफ वाला है वो काम नहीं कर रहा है। तो इसका कुछ वर्क अराउंड है जो मैं आपको बताने वाला हूं। तो उसके लिए आपको एक बार समझना होगा कि स्लीप वाला जो फीचर आपको इस remote में मिल जाता है वो किस ढंग से काम करता है। तो अब एक बार मैं आपको दिखाता हूं कि आप sleep mode को कैसे सेटअप कर सकते हो इस air condition में। और दोस्तों बात कर ले एक बार sleep mode के बारे में, तो यहाँ पे आपको स्लीप को कैसे सेट करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो बस आपको एक बार प्रेस करना है स्लीप वाले बटन पे। जैसे आप प्रेस करते हो यहाँ पे देखो चांद बन के आ जाता है और यहाँ पे वन आवर लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आपको टाइम सेट करना है कितने टाइम के बाद ये ac स्विच ऑफ हो जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मैं दो घंटे के बाद का सेट कर लेता हूँ। दो घंटे का सेट करने के बाद आपको बस ये दबाना है सेट एंड कैंसिल का बटन। जैसे आप दबाओगे यहाँ पे देखो टू आवर्स लिख के भी आ गया है और घड़ी का आइकन भी बन गया है इंडोर यूनिट पर। तो इस ढंग से आप air condition में sleep mode को सेट कर सकते हो। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा अब तक कि आप sleep mode को कैसे आप सेटअप कर सकते हो इस air condition में। और अब यहां पे मैं एक बात करूं आपसे कि एक ऑटोमेटिक फंक्शन क्रिएट करना है ऑन और ऑफ के लिए, आ, तो आप स्लीप और timer का दोनों ही इस्तेमाल करके आप एक ऑन ऑफ एक्टिविटी, एक ऑटोमेटिक फंक्शन क्रिएट कर सकते हो। उसके लिए सिंपली आपको करना क्या है कि मतलब ये मेरा एक पर्सनल एनालिसिस है। तो यहाँ पे मान लीजिए आपकी रिक्वायरमेंट है कि रात के एक बजे ac ऑफ हो जाना चाहिए और उसके बाद एक घंटे बाद वापस से ac ऑन होना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल अगर टाइम की बात करें तो एक बजे का टाइम मैंने एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे सेलेक्ट किया, आप जो भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो sleep mode जब भी आप सेटअप कर रहे हो तो उस समय समझ लो आपने ग्यारह बजे ac ऑन किया और दो घंटे बाद ac ऑफ हो जाएगा, क्योंकि आपने दो घंटे का इंटरवल दिया हुआ है, उसके बाद वो ac ऑफ हो जाएगा।
जब आप sleep mode सेटअप कर रहे हो उसी वक्त आपको timer भी सेट करना है। ध्यान दीजिए, आप sleep mode और timer दोनों एक साथ में सेट कर सकते हो। तो Timer On वाला सिलेक्ट करना है और वहां पे आपको टाइम सिलेक्ट करना है दो बजे का। तो एक बजे sleep mode का जब टाइम आएगा तो ac ऑफ हो जाएगा और दोनों के बाद में एक घंटे तक ऑफ रहेगा और दो बजे वापस से ac ऑन हो जाएगा। तो ये एक मतलब ऑटोमेटिक फंक्शन आप क्रिएट कर सकते हो यूजिंग दिस फीचर, जहां पे आपको sleep mode और timer दोनों ही आपको इस्तेमाल करना है। दोस्तों यही थी सारी डिटेल्स timer और sleep mode के बारे में। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस ढंग से काम करता है। और अगर आपको फिर भी कोई भी सवाल, कोई भी सुझाव है, फिर कोई भी राय हो तो जरूर लिखिए कमेंट सेक्शन में। कोशिश करेंगे आपके सारे सवालों का जवाब दे सके। और इसी के साथ ही साथ अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो LIKE करना, बड़ी मेहनत लगी है। इसी के साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, हम आपके लिए बहुत ही धमाकेदार कंटेंट कोशिश करते हैं कि हफ्ते में एक दो तीन बार तो लेके आई जाए। तो और मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.